आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि होने वाला है। बेंगलोर को फिर से एक थ्रेट मिली है। बेंगलोर को पहले भी कई बार थ्रेट्स मिल चुकी हैं, बट थ्रेट्स थ्रेट्स ही रहती हैं, लेकिन दोस्तों इसको सीरियसली लेना जरूरी है। देखिए, एक मार्च को एक बहुत ही दुखद घटना हुई। रामेश्वरम कैफे, रामेश्वरम कैफे में एक आदमी आता है साढ़े ग्यारह बजे के करीब, रवा इडली ऑर्डर करता है। उसके बाद बैग होता है, टॉयलेट के पास बैग रख के वो चला जाता है। 2021 में ये कैफे बना था, लेकिन ये बड़ा ही फेमस हुआ है, बहुत ही जबरदस्त कैफे है ये, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज यहां पे जाते हैं और बैंगलोर की आन बान शान है, ठीक है। व्हाइटफील्ड एरिया में ये कैफे है। तो अब क्या हुआ कि साढ़े ग्यारह बजे ये पूरा प्रकरण हुआ और बारह बजे तक वो निकल गया, मतलब पांच मिनट बस उसने रवा इडली खाई भी नहीं, टोकन लिया, बैग रखा, निकल गया। एकदम से फिर हमको ब्लास्ट देखने को मिलता है, ठीक है। अब जैसे ही बारह पचपन के करीब ब्लास्ट हुआ, आईईडी का इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस, जिसका लेक्चर प्रशांत सर ने बनाया, मैंने बनाया है, आप जरूर देखें, तो इसका इस्तेमाल हुआ। अब उसके बाद वो आदमी जो है वो बाहर दिखता हुआ, आ, मतलब बाहर दिखा, वो जाते हुए बाहर दिखा, मास्क पहना था, कैप लगाया था। एनआईए को इन्वेस्टिगेशन जो है वो सौंपी गई। एनआईए अभी भी इन्वेस्टिगेट कर रही है और अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि इसके पीछे कौन था। जाहिर सी बात है आतंकी हमला है। पहले फर्स्ट इंस्टेंस पे लगा कि सिलेंडर ब्लास्ट है, लेकिन नहीं, सिलेंडर ब्लास्ट नहीं था। अब एक और मेल आया है, तो उस मेल को मैं बताना चाहूंगा। ये मेल जो है ये बताया है कि शनिवार को दो बज के, दोपहर दो बज के अड़तालीस मिनट पे बैंगलोर जो है वो दहल जाएगा, ठीक है। Shahid Khan one zero seven eight six at the rate Proton mail dot com से ये मेल भेजी गई है और इसमें लिखा है कि ये क्या तुम्हारा जो मूवी ट्रेलर था उसमें क्या सोचना है तुम्हारा, what's, what's your thought on this. अगर तुम हमको ढाई मिलियन डॉलर नहीं दोगे तो हम धमाका करेंगे। कहां पे? बस में धमाका करेंगे, ट्रेन में धमाका करेंगे, टेम्पल्स में धमाका करेंगे, होटल्स में धमाका करेंगे, मस्जिदों में धमाका करेंगे, पब्लिक एरियाज में धमाका करेंगे। तो थ्रू आउट कर्नाटक जो है वो हम धमाके करने वाले हैं और हम तुमको एक और ट्रेलर दिखाने वाले हैं। अब अगला जो होगा वो अंबारी उत्सव बस, अंबारी बस उत्सव बस ब्लास्ट जो है वो हमारी डिमांड और बढ़ा देगी सोशल मीडिया पे, और हम उसका स्क्रीनशॉट भी शेयर करेंगे। जब ये ब्लास्ट होगा तो जो हमने तुमको मेल भेजी है उसका स्क्रीनशॉट जो है वो शेयर होगा और इंफॉर्मेशन भी हम तुमको देंगे। मेल ने यह भी बोला कि जो एक्सप्लोजन है that will takes place, वही, जो जितनी भी बिजी प्लेसेस है वहां पे होगा, हालांकि यहां स्पेसिफाई नहीं किया गया। और 20 करोड़, सबसे बड़ी बात यह है 20 करोड़ मांगे गए कि अगर 20 करोड़ दे दोगे तो सब ठीक हो जाएगा। अब यहां पे दो तीन पॉसिबिलिटी है। सिद्धारमैया ने बोला कि हम इसकी जांच कर रहे हैं। अभी स्कूलों में धमकी मिली थी, मेल में स्कूलों में भी धमकी है कि जो बेंगलुरु के 44 स्कूल्स हैं उनको उड़ा देंगे, ठीक है।
अब पहला तो ये बोला जा रहा है कि शायद ये र्यूमर है, मुझे इसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा इसलिए लग रही है क्योंकि कभी भी ब्लास्ट होता है तो वो बताएगा तो है नहीं कि यहां पे ब्लास्ट होने वाला है। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ। गुरपतवंत सिंह पन्नू जो है खालिस्तानी, वो कहता रहता है ये उड़ा देंगे वो उड़ा देंगे, बट कुछ कर तो पाया नहीं वो, ठीक है ना। तो ये ऐसे ही गीदड़ भपकी है पैसे ऐंठने के चक्कर में कि चलो 20 करोड़ शायद क्या पता मिल जाए इन दी ड्रीम्स, और हम जो है <clears throat> आई एम सॉरी <clears throat> ये क्या हो गया, तो और हम जो है इसको आ, मतलब मेल भेजते हैं सरकार को, तो सरकार जो है वो डर जाएगी। तो एक तो है दिस इज होक्स, रूमर फैलाई जा रही, डर का माहौल पैदा किया जा रहा है, ठीक है। दूसरा देखिए, मेल को सीरियसली आप लीजिए क्योंकि एक ब्लास्ट ऑलरेडी हो चुका है बैंगलोर में, ठीक है ना। तो बैंगलोर में एक ब्लास्ट आईईडी से हुआ है, तो हम ऐसा भी नहीं है कि इसको सीरियसली ना लें, क्योंकि देखिए अगर हमने जरा सी इसमें लापरवाही बरती तो हो सकता है कहीं और ब्लास्ट हो जाए। लेकिन दोस्तों इसकी पॉसिबिलिटी अगेन इसलिए कम है क्योंकि यहाँ पे एनआईए जो है और विथ लोकल पुलिस ये मिल के जो है इसकी जांच कर रहे हैं। अभी तक ये नहीं पता चल पाया इस ब्लास्ट के पीछे कौन था, लेकिन अब क्योंकि मेल भेजा गया तो और ज्यादा पूरा बैंगलोर अलर्ट पे है। ना सिर्फ आप ये समझिए कि और, और भी शहर जब ब्लास्ट होता और भी शहर अलर्ट पे थे। बॉम्ब ब्लास्ट की घटनाएं जो है वो 26/11 के बाद बहुत कम हुई है, ठीक है, गिने चुने ही ब्लास्ट हुए हैं। पंजाब में काफी ब्लास्ट, पंजाब में तो भाई सीधा पुलिस हेडक्वार्टर पे, मोहाली पे पुलिस हेडक्वार्टर पर सीधा रॉकेट लॉन्चर दाग दिया गया था। वो मैंने आपको बताई थी टाइमलाइन कैसे कैसे भारत में, और इसमें सब में आईईडी का इस्तेमाल हुआ है, और कहीं ना कहीं पाकिस्तान लिंक जो है या यू नो आतंकवादी लिंक या फिर खालिस्तानी लिंक वहां से जो है वो हमको मिला है। तो बैंगलोर की अगर बात करते हैं तो बैंगलोर वैसे हमेशा से पीसफुल रहा है, तो कोई दिक्कत तो ऐसा नहीं नहीं है। लेकिन हाँ, इस मेल को सीरियसली इसलिए लेने की जरूरत है क्योंकि ऑलरेडी 1 मार्च को एक ब्लास्ट हो चुका है, तो ऐसा नहीं कि हम इसको आएगा रफा दफा कर दें, ठीक है ना। और तीसरी पॉसिबिलिटी देखिए, सिद्धारमैया कह रहे हैं कि भाई इसकी जांच चल रही है, ठीक है। तीसरी, तीसरी पॉसिबिलिटी ये है कि भाई बस ऐसे ही भेज दिया किसी ने, ठीक है, बस फिरकी लेने के लिए, मजे लेने के लिए कि चलो देखते हैं अभी भाई यहाँ पे ब्लास्ट हुआ है तो इस ब्लास्ट में थोड़ी सी लैमलाइट हम भी जो है वो ले लेते हैं, है ना। न्यूज़ पे चल रहा है, मैं ही बता रहा हूं, हर आर्टिकल में ये काफी आर्टिकल्स में इस, इसकी बात हुई थी कि मेल मिली, और ये आपको बता दूं कि हर किसी को मिली, जितने भी सरकारी ऑफिशियल है ना, सबके ऑफिशियल अकाउंट पे ये गया है, ठीक है ना। तो बस एक हाइप क्रिएट करने के लिए ये मेल भेज दी है कि चलो ठीक है, इससे थोड़ा सा हमारी पब्लिसिटी भी हो जाएगी और फिर डर का माहौल भी हो जाएगा। कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। जैसे आप ऐसा समझ सकते हो कच्छा बनियाइन के नाम पे जो लूट रहे थे ना लोग, ठीक है, वो कुछ तो बड़े मतलब अच्छे खासे घर के थे, वो कच्छा बनियाइन के नाम पे लूट मार मचा रहे थे, तो वैसे ही है।
ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। डरने की कोई जरूरत नहीं है, डरिए नहीं, है ना। एज सच कोई बता के ब्लास्ट नहीं करता है। और वैसे भी अब हमारी जो सिक्योरिटी है, हमारी जो फोर्सेज है, हमारी जो पुलिस है, हमारी जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज है, वो काफ़ी अलर्ट पे रहती हैं। इस तरीके के इनपुट्स जो है वो लगातार मिलते रहते हैं। जैसे बहुत सारे ब्लास्ट को नाकाम किया है, ठीक है। तो इस समय आतंक, और आपको पता ही है पाकिस्तान में आतंकवादी मारे जा रहे हैं या मर रहे हैं, जो भी है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ तो है कि आतंकवादियों का खेल खत्म ही है, है ना। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.